धंतीरस के साथ दिपावली की पांच दिनों की तेवहार की शुरुआत हो चुकी है 12 नवंबर रविवार की दिन दिपावली का तेवहार मनाया जाएगा दिवाली के मौके पर गड़िश लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है लोग गड़ेश लक्षमी जी की नई मूर्थिया घर में खरीद कर लाते हैं और पूजा के स्थान पर इन्हें स्थापित कर देते हैं और पुरानी मूर्थियों को वहां से हटा दिया जाता है लेकिन साल भर जिन मूर्थियों को अपने पूजा घर उन्हें आप ऐसे कैसे हटा सकते हैं आखिर उनका क्या करे उन मूर्थियों का जो आपने पुराना रखा हुआ है तो चलिए आज हम आपको इस बारे में बताते हैं कि गड़िश और लक्ष्मी जी की नई मूर्थियां आने के बाद पुरानी मूर्थियों का क्या करे दरसल नई मूर्थियों के आने के बाद एक चौकी पर कपड़ा बिछा कर उनकी पूजा करनी चाहिए पुराने मूर्तियों को पूजा वाले स्थान पर ही रहने दे वहां से हटाना नहीं है भाईदूज के बाद नई मूर्तियों को चौकी पर से हटा दे इसके बाद पुराने मूर्तियों की ओर मुखातिब होकर बड़े विनम्रभाव से श्रद्धा पूर्वक प्रातना करे हे प्रभू आपने पूरे वर्ष मेरे परिवार पर अपने कृपा बनाई है आपसे प्रातना है कि अब आप नई मूर्तियों में अपना स्थान ग्रहड कर ले इसके बाद आप पुरानी मूर्थियों की रोली, अच्छत, खील, बताशे, पुष्प, मिस्ठान ये सब चढ़ा करके पूजा करे आरती करे इसके बाद नई मूर्थी को वहाँ पर रखते और पुरानी मूर्थी को पूजा के स्थान से हटा दे हटाने के बाद पुरानी मूर्तियों को किसी अखबार या पेपर में लपेट कर सुरक्षित रखते और जब आपको मौका मिले तब इन मूर्तियों को विसरजित करते भूल से भी पुरानी मूर्ति जो इधर उधर उनको ना रखते ना ही गंदे पानी या गंदे स्थान पर फेके दिवाली पर लक्ष्मी पूजन का शुब मुहुरत सुबह 9 बज़कर 12 बज़े से 11 बज़कर 17 मिनट तक सिक्षर स्थान और बुक स्टॉल साथी अध्यात्मिक लोग उन लोगों के लिए ये मुहुरत शुब है तो है आपको बता दे कि दोपहर 1 बज़के 1 मिनट से धाई बज़े तक लोखा उद्योग, जूता उद्योग और फैक्टरियां इन सब जगह पर ये समय शुब माना जाएगा वही धाई बज़े से 4 बज़े तक सिक्षर संस्थान विद्याले क्यानि कि 3 बज़ करके 56 मिनट पर पूर्ण रूप से चार ना बजा हो इस समय पर आप किताबों की दोपान और पब्लिशर ग्यान से जुड़े हुए लोग इस समय पर अपनी पूजा कर सकते हैं वही आपको बता दे कि पूजा पाट समागरे से जुड़े हुए लोगों के लिए ये शुब मुहरत है घर पर लक्षमी गड़ेश की पूजा शाम साड़े 5 बज़े से 7 बज़ कर 39 मिनट तब का समय अतिश शुब है 7 बज़ कर के 39 मिनट के बाद से 9 बज़ कर 43 बज़े तक शुब मुहरत है वही कारिश सिद्धी पूजा विशेश साधना के लिए रात 12 बज़ कर 6 मिनट से रात धाई बज़े यानि कि 2 बज़ कर के 22 मिनट पूर्ण रूप से धाई ना बज़ा हो ये समय काफी ही शुब माना जाएगा और फलदाई माना जाएगा